लेट स्टार्ट के गए यह CRO है जिसको कि हम कैथोड रे औसलोस्कोप कहते हैं और कैथोड रे औसलोस्कोप यह अब डिजिटल फर्म में है इससे पहले जब हमने पड़ा है तो वह डिजिटल नहीं था वह एलेक्टिकल मोड वारा होता था जिसमें लंबी सी CRO तीम होती थी उससे बैलाइस करते थे अब यह चीज सेमिकंडक्टर से डिजिटलाइज हो चुकी है अब यह CRO इस्टूमेंट के साथ अगर आप कभी भी कोई एक्सपरिमेंट कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको CRO एक्सपरिमेंट को अन करना है अन करने से पहले आपने बेसिक इन सेट क्लोज कर लीजे इसको यह हमारा । प्रिक्वेंची एग्जसमेंट इसमें देखनेंगे आपको दिखेगा माlearning सेकेंड और मिली सेकंड माईक्रो सेकंड और सेकंड के हमारे पास division बने हुए होते हैं इसमें क्या होता है कि आप इसको जैसे माली जी कि आपने इसको 0.1 पर अभी रख लिया है millisecond के अगर आप इसको millisecond के 0.1 पर रख रहे हैं तो इसका मतलब यह time per division है अब इधर देखते हैं कि division क्या है division है जब CRO tube में जो graph paper बना हुआ है इस graph paper का जो यह एक खाना है इसको हम एक division कहते हैं तो इस एक division पर आप क्या timer set कर रहे हैं signal के लिए वो आप यहां से तै करेंगे आप timer क्यों सेट कर रहे हैं क्योंकि पूरा system जो है वो इस पर हम जो भी चीज मेजर करेंगे वो basically एक होती है frequency होती है one upon time period तो one upon time period का मतलब है कि जो भी आप time period set करोगे यहां पर time per division में उस time period के हिसाब से आप यहां पर frequency signal को match करा पाओगे रिजोनेंस करा के उसको अच्छे से देख पाओगे तो suppose करोगी जैसे हमने आपर अभी 0.1 रख लिया है तो अगर हम 0.1 millisecond का timer रखते है तो 0.1 millisecond का जो timer होता है वो अपने आप में इसका मतलब होता है one upon capital T बराबर one upon 0.1 millisecond जिसको कि आप क्या कह सकते है frequency range में 0.1 into milli का मतलब 10 to the power minus 4 और जब उपर आएगा frequency बन जाएगी 10 to the power 4 hertz यानि की 10 kilohertz तो ये 0.1 millisecond का signal 10 kilohertz की frequency को measure करेगा अगर 0.2 करेंगे तो फिर 5 kilohertz को measure करेगा फिर 0.5 मा जाएगे तो 2 kilohertz measure होगा फिर 1 पर आजाएगे तो फिर आपको मालूँ 1 kilohertz measure होगा तो इसी तरीके से हम frequency range अगर millisecond में हमने रखाया तो हम kilohertz की frequency वाले signal को यहाँ पर measure कर सकते है या उसको देख सकते है इसी timer को अगर हम यहाँ से microsecond के scale में ले जाएगे तो microsecond में 1 upon time period किसमें चला जाता है 10 to the power 6 में चला जाता है क्योंकि 1 upon T करेंगे अगर time signal microsecond में है तो इसका मतलब जो frequency signal है वो फिर आपका 10 to the power 6 हंच में मूब करेगा तो अगर आपको high frequency मेजर करनी है तो अगर आपको time scale है वो कहाँ पर रखना पड़ेगा वो आपको microsecond में रखना पड़ेगा और अगर आप बहुत कम frequency वाले signal को मेजर करें तो आपको second में रखना होगा तो इस चीज को हम समझ गए है अब हमको समझना होता है कि CRO में एक बहुत important चीज होती है कि यहाँ पर हमारे पास दो एक्सेस है यह एक्सेस है यह हमारे पास y-axis है एक्सेस और y-axis के बीच में सबसे पहले हम एक signal pulse लाते हैं तो signal का मतलब हम एक signal pulse को लाएंगे तो हम पहले system on करते हैं अगर हम system on करते हैं और यहाँ से switch on कर देते हैं तो system on होते ही आपको थोड़ी दिर में एक dot यहाँ पर दिखने लग जाएगा अगर यह dot आपको दिख रहा है तो अभी इसको x-axis में खिसकाना चाहें तो यह left यह right देखें x में आपका खिसक रहा है ऐसे आपका x के दूसरी direction में खिसक रहा है तो कोशिश की जाती है कि इसको ठीक center पर रखें ताकि आपको जो भी signal major करना हो वो signal अच्छे से major हो सके इसी तरीके से अगर आप उसको y-signal में major करना है तो y-signal में इसको major करने के लिए हम लोग क्या करेंगे y-signal में इसको major करने के लिए हम लोग यह वाई parameter है हमारा इस y-parameter से हम इसको up and downs कर सकते हैं अभी यहाँ पर y-parameter आपको दो दिख रहे होंगे y-position इससे भी change होती है इन दोनों का कैसे पता चलता है, इसका पता चलता है, यहाँ पर लिखा है चैनल 1, अगर आप इसको चैनल 1 पर रखेंगे, तो चैनल 1 हमारा पहला वाला है, यहाँ से वाई पोजीशन चेंज हो रही है, अगर आप इसको चैनल 2 पर रखेंगे, तो चैनल 2 पर ले आएंगे, इस से वाई position चेंज हो जाएगी तो अब आपको एक बार ये भी समझ में आ गया कि किस channel पर हम signal लगा रहे हैं और उस हिसाब से हम इस signal को check करेंगे अब suppose करेंगे कि हम एक कोई signal कोई generator है अब इसे भी देख लेते हैं कि ये generator है देखिए frequency generator है frequency generator का अपना काम होता है कि वह frequency generate करता है यहां पर उसकी frequency नौब होती है आप किसी साब से उसकी frequency generate कर रहे होते हैं इसके बारे हम अलग से कभी बताएंगे अभी आप समझे कि इसका काम है एक alternating frequency signal को generate करना उस signal को major करना है तो हम सबसे पहले channel 1 पर उसको introduce कर देते हैं अब इसक frequency यहां पर तब major होगी जब हम इस timer से उस frequency की adjustment करेंगे frequency करने के लिए हमें देखना पड़ेगा कि वह किस level की frequency का signal है अब अगर आपकी वह signal frequency ज्यादा या कम होगी तो हम उसको note करने के लिए हमें देखना पड़ेगा तो अब यहां से हम signal को adjust करेंगे कि हमारा signal कौन सी frequency का ह इस रेंज की frequency मा रहा है जयादा frequency की रेंज एक रेंज मा रहा है पहले चाहें तो estimate भी कर से एस्टिमेट भी कर सथे हैं कि अपने इंपड़ति से कितने frequency का सिंगनल रखा हुआ है आपने कुछ गिलो हट्जी की फ्रिक्वेंशी का सिंगनल रखा हुआ हुआ है सपर्ज़ अब वो किलो हटजी की फ्रिक्वेंसी का सिगनल यहां से जा रहा है इंपुट में तो इन पुट में यह भी देखना पड़ता है कि आपका जो प्लस है पॉजिटिव वाला सिगनल जो है वो इस जो यह nov होती है हमारी इस nov के जो सेंटर पार्ट होता है इस center part को हम positive signal मानते हैं और जो बाहर outer part है इसमें हम negative signal मानते हैं अब जब हम इसको introduce करते हैं channel पर तो channel पर जब यह introduce होगा तो आप यहां timer से इसको set करना है और कुछ basic setting करनी है इसमें थोड़ा साम को time लगता है समयोजन बनाने में कि जब यह इस तरीकी के vibration हमें दिखाई दे रहे होते हैं तो इस vibration से समझना चाहिए कि यह कहीं न कोई एक signal इसमें disturbance कर रहा है यानि signal इसमें disturbance हमें करने लग गया है जिसको कि अब हमें measure करना है अब हम उसे measure करने की process में आगे बढ़ रहे है चैनल वन पर हमने signal ले लिया है देखते हैं कि frequency signal किसी साफ से चल रहा है वेरी कर रहा है यह channel 2 पर major है setting तो इसको channel 1 पर रखते हैं तो channel 1 पर हम लख रहे हैं तो frequency signal आ गया हमारा तो हम गलत कर रहे थे channel 1 पर चल रहे थे अब हम अभी दिखा देते हैं आपको channel 1 पे signal हमारा आ चुका है अच्छे से signal बहुत बड़ा है तो आपको दिखाई नहीं दे रहा है उसके amplitude को मैं छोटा करना पड़ेगा इसके amplitude को कम कर लेते हैं इसके amplitude को कम करके हम signal को देख लेते हैं जैसे कि आप देख रहे होंगे कि signal का amplitude भी आपको दिखाई दे रहा है यह देखे आपको signal दिखाई देने लग गया अब एड़ेस्मेंट फिक्वेंसी के साथ करना है तो आपको और signal और अच्छे से दिखाई देने लगेगा कि signal बेसी कली है क्या यह एक सइनस वैटल सिग्नल आ रहा है या इक digital सिग्नल आरहा है सबोज दिजिटल सिग्नल है तो एक digital सिग्नल को किस तरीके से देख सकते हैं इसको हम देखने की कोशिस करते हैं, यह एक digital signal है, जिसकी जब frequency adjustment हो जाएगी, तो हमको यह दिखने लगेगा, देखिए, यह आपको यह digital signal है, अब हमें इस पर्स को रोकना होता है, हमें इसे देखना होता है, कि हम इसको कैसे रोक सकते हैं, इसको आप आप ट्रेस कर सकते हैं, अब आप एक paper लीजे, तो आपको देखिए, वन, जीरो, वन, जीरो की line देखिए, जिसको अलकासा आप जूम करके भी देखना चाहें, तो यह आप देखिए, यह पहले खाने में वन है, तो दूसरे पर जीरो है, फिर वन है, तो फिर जीरो है, फिर वन है, तो फिर जीरो ह मम को दिखाई देने लग गई अगर हम इसकी intensity को थोड़ा बढ़ाएंगे या घटाएंगे तो हम पो यह और अच्छे से दिख जाएगा intensity variation करके अगर हम इसको कोई दूसरे signal को देखना चाहरा है तो देखिए ज़्यादा बढ़िया दिखाई देता है अगर आप sinusoidal signal को देखना चाहरा है तो यह sinusoidal signal आपको किस तरह से दिखाई देगा यह भी आप देख सकते हैं और इससे इसको एड़ेस्ट कर सकते हैं तो आपको एक ट्रेंगिलर वेव की तरह सिगनल दिखाई देने लग रहा है क्योंकि आपने आपने फ्रिक्वेंसी सेटिंग कर लिया है आसा करता हूँ कि यहाँ पर तक की बात आपको समझ में आ गई होगी इससे आगे हम अगले वीडियों बताएंगे